दोस्तों, इस साल के जून महीने में दो ग्रहण लगने जा रहे हैं। पहला चंद्र ग्रहण जो 5 जून और दूसरा सूर्य ग्रहण जो 21 जून को लगेगा। आज की इस वीडियो में मैं आपको 5 जून को लगने वाले चंद्र ग्रहण के बारे में बताऊंगा कि 5 जून को लगने वाला ग्रहण किस समय लगेगा, कहां-कहां दिखाई देगा और 5 जून को लगने वाले ग्रहण से क्या प्रेग्नेंट महिलाओं को सावधान रहने की ज़रूरत होगी। ये सब बातें आज इस वीडियो में शेयर करूंगा। बिल्कुल सही और सटीक जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी, इसलिए वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। और अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। आइए जानते हैं कि चंद्र ग्रहण क्या होता है। जब सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करती हुई पृथ्वी चंद्रमा और सूर्य के बीच में आ जाती है तो चंद्रमा पर पड़ने वाली सूर्य की किरणें रुक जाती है और पृथ्वी की छाया चंद्रमा पर पड़ने लगती है। ये एक खगोलीय घटना होती है और जब ये खगोलीय घटना घटती है तो आकाश में बहुत सारी ऊर्जा का हनन होता है और इस ऊर्जा के निकलने के साथ बहुत सारी नकारात्मक शक्तियाँ तेज हो जाती हैं, प्रबल हो जाती हैं और ये नकारात्मक शक्तियाँ प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए बहुत बुरी मानी जाती है। उनके गर्भ में पल रहे बच्चे को नुकसान पहुंचा सकती है। इसीलिए चंद्र ग्रहण के समय प्रेग्नेंट महिलाओं को बहुत सारी सावधानियां बरतने की आवश्यकता होती है। 5 जून 2020 को लगने वाले चंद्र ग्रहण का समय क्या होगा? 5 जून की रात चंद्र ग्रहण पाँच बजकर ग्यारह मिनट पर शुरू होगा और दो बजकर चौंतीस मिनट पर समाप्त हो जाएगा और इस ग्रहण का सूतक माननीय नहीं होगा। क्यों माननीय नहीं होगा ये मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा। और 5 जून को लगने वाला चंद्र ग्रहण Bharat, Africa, Australia, Goa, Asia में भी दिखाई देगा। आइए अब जानते हैं कि क्या 5 जून को लगने वाले चंद्र ग्रहण से प्रेग्नेंट महिलाओं को घबराने की ज़रूरत है और क्या कुछ सावधानी रखने की ज़रूरत है। दोस्तों, वैसे तो चंद्र ग्रहण के समय बहुत सारी सावधानियां रखने की ज़रूरत होती है, लेकिन 5 जून 2020 को लगने वाले चंद्र ग्रहण से प्रेग्नेंट महिलाओं को बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है। जी हाँ, क्योंकि ये उपशय्या चंद्र ग्रहण है। ज्योतिषी शास्त्रों के अनुसार उपशय्या चंद्र ग्रहण को ग्रहण नहीं माना जाता और 5 जून को लगने वाले चंद्र ग्रहण का सूतक भी माननीय नहीं होगा।
अब बहुत सी प्रेग्नेंट महिलाएं परेशान होती हैं कि ग्रहण के नियम माने या ना माने, तो आप बस इतना काम करें कि ग्रहण के समय बाहर ना जाएं और वैसे भी उस समय रात का समय होगा तो कोई भी बाहर नहीं निकलेगा। और वैसे ग्रहण के समय सावधानी रखने की ज़रूरत नहीं है। जैसे ग्रहण के समय बोला जाता है कि नुकीली चीज़ों का सेवन ना करें, कैंची, सुई और चाकू का इस्तेमाल ना करें, टॉयलेट जाने के लिए भी मना किया जाता है। और कुछ घरों में ये नियम मानने के लिए भी बोला जाता है कि प्रेग्नेंट महिलाओं को लेटने और सोने के लिए भी मना किया जाता है और पैर सीधे रखने के लिए बोला जाता है। खाने पीने से भी मना किया जाता है। ऐसे बहुत से नियम होते हैं जो ग्रहण के समय प्रेग्नेंट महिलाओं को पालन करने होते हैं और साथ ही में ग्रहण से बचने के लिए उपाय भी करने होते हैं। जैसे गर्भवती महिलाओं को ग्रहण के समय अपने आसपास एक नारियल रखना होता है और अपनी लंबाई जितना धागा लेकर टांगना होता है। लेकिन 5 जून को लगने वाले चंद्र ग्रहण के समय महिलाओं को ऐसा कोई भी नियम और उपाय करने की ज़रूरत नहीं है। आप आराम से सो सकती हैं, अपना खाना पीना कर सकती हैं और वो सब कुछ कर सकती हैं जो आप अपने नॉर्मल लाइफ में करती हैं। ये बिल्कुल ना सोचें कि 5 जून को लगने वाले चंद्र ग्रहण से आपको या आपके बच्चे को कोई नुकसान होगा, क्योंकि हमारे धार्मिक शास्त्रों में उपशय्या चंद्र ग्रहण को नहीं माना जाता है। उपशय्या चंद्र ग्रहण होता क्या है? जब सूर्य और चंद्रमा के बीच धरती घूमती हुई आ जाती है तो ये तीनों एक सीधी लाइन में नहीं होते और चंद्रमा धरती की वास्तविक शैया में ना आकर उसकी उपछैया से ही लौट जाता है और चंद्रमा की कोई भी हिस्सा ग्रस्त नहीं होता, तो ग्रहण कैसे होगा? इसीलिए 5 जून 2020 को लगने वाला चंद्र ग्रहण और इसका सूतक माननीय नहीं होगा। इसीलिए जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करें ताकि कोई भी महिला 5 जून को ग्रहण के नियमों का पालन ना करें, भूखी प्यासी ना रहें और पूरी रात ना जागे। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो 5 जून 2020 को लगने वाले चंद्र ग्रहण को लेकर। अगर आपको वीडियो में मिली जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। जय श्री राम दोस्तों।